विल्कम बैक टू मैं चैनल में इसनिया आज मैं आपके साथ डहिलिया प्लांट पे बात करने वाली हूँ कि डहिलिया प्लांट पे अभी हम क्या काम ऐसा करेंगी जिससे हम एक डम बिल्कुल सैक्ड़ो फूल उससे ले सके बहुत सारी मल्टिपल ब्रांचेस हो और प्लांट हमारा काफी अच्छा हेल्दी है और घाना हो तो उससी टोपक पर हम बात करने वाले हैं तो वीडियो पूरी आंद तक जरूर देखेगा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजेगा मेरे चैनल पर न अब तक आपको दिखा देती हूं जो मैंने काम किया है और अभी आपको क्या करना चाहिए कि आपका काफी अच्छा हेल्दी और खुबसूरत से प्लांट हो तो यह देखे मैंने ऊपर ऊपर की सब की पिंचिंग कर दी है पिंचिंग करने से फायदा यह होता है कि प्लांट कर दिया था यह देखिए मेने डाहिलिया सारे यहां से देखिए पिंच किया था और एक दो तीन चार निकल रही नीचे से भी और निकल रही इसको मैंने पिंच कर दिया इसमें भी दो बड़े हो जाएंगे तो इनको कर दूंगे तो इसमें दो से चार चार से आठ इस तरह से तो इस निर्फ सायद से काफे शारी ब्रांच इसमें निकल रहे हैं तो इसारी काफे सारे कब्रांच सुन इसको ब diff s country तो यह देखिए यह उपर की जो टीफ होती है इसको आपको इस तरह से पिंच कर देना होता है यह देखिए इस तरह से पिंच कर देते हैं ऐसे अगर आप पिंच कर देंगे कट कर देंगे पिंच कर देंगे जो भी आपको समझ में आए यह देखिए यहां से हम इस तरह से इस तो यह हमने छोटी-छोटी सिडली जो मतलब कटिंग से ग्रोव हुए प्लांट थी इनकी कर दी अभी आपको में चलिए अपने बल्ब बादे प्लांट दिखा देती हूं उन में से गाफी मल्टिबल ब्रांच पहले से ही निकली हुई थी कि एक प्लांट आप ग्लनु में मां मेना कर्टिंग से लगा हुआ यह देखिए किटने बिक साइज के पलांट आप और ब्रांच पहले से इस Сп subt पर देतरे से ब्रांच निकलना शुरू हो जाते हैं तो जो जैसी यह वाली ब्रांच हमने भी नहीं की है यह देखी तो इसको यहाँ से पकड़ना है यह देखी यह वाला ऊपर गजोटीप होता है इसको आपको इस तरह से पिंच कर देना होता है और इस भाग को आपको फेंगना नहीं है अभी कटिंग इतनी फास्ट इसकी ग्र कर सकते हैं इसके बाद आए इसके बाद लिभार संब्लिल मिंज़ कि कर दिया कुछ ब्राइम याThis is तीन चार दिन पहले की थी और देखिए ये देखिए साइड से ब्रांच निकल रहे हैं इतनी सारी ब्रांच निकल रहे हैं यहां से यहां से भी यहां से भी तो देखिए यहां से पिंच किया था और इसमें चार ब्रांच एक सार निकल रहे हैं इसी तरह से देखिए तो अग बहुत ही जादा हेल्दी और बहुत ही बड़े बड़े से कीलते हैं यह देखिए यहां पर जी टीफ है तो इसको हमको इस तरह से यह पिंच करेंगे तो यह साइड ब्रांच निकलेंगे और अगर आप पिंच नहीं करते हैं तो प्लांट आपका लंबा-लंबा सा बस एक या दो ब्रांच मुस्किल से रह जाता है जादा ब्रांच मुस्किल से तीन ब्रांच निकलेंगे तीन ब्रांच से जादा उसमें आपको नहीं मिलेगी यह देखिए यहां से यहां से हमने पिंचिंग कर दी तो इस तरह से अगर आप पिंचिंग करते जाते हैं अपने प्रांट में नहीं नी ब्रांच डेवलप होंगी और प्रांट आपका काफी ज़्यादा घरा हो करके धेर सारी फूल बनाएगा इसे फूल कर जो साइज है वह भी छोटा नहीं होता ऐसा कि आपने पिंच कर दिया तो बहुत सारी ब्रांच निकलेंगी तो उनमें फूल छोट पूरे अप्रेल तक इन भी फ्लावरिंग होती रहती है तो यह चीज़े अगर आप करना चाहते हैं तो जरूर करिए क्योंकि आपके प्लांट भी इसी तरह से काफी अच्छे हेल्दी रहें यह देखी हमने कर दिया पिंचिंग और उनको भी हम सबको लगा देंगे तो जि आपको करना है यह देखिए यहां से आप चाहें किसी सीजर से भी कट कर सकते हैं तो भी हाथ से इस तरह से बस इसको तोड़ना होता है यह देखिए यह देखिए यहां से हमने कट कर दिया है और अब इसमें और ज्यादा ब्रांच हो जाएंगी जो बहुत ज्यादा छोटी प्रांट को पिंच कर दिया अब दुबारा इसकी पिंचिंग नहीं करनी पड़ेगी तो यह एक बार में ही इतना ज्यादा घना हो जाएगा कि खूब सारे डेर सारी मॉल्टिकल ब्रांच इसमें नीकलेंगी और आपको प्रांट काफी ज्यादा घना हो जाएगा काफी राइडन का लाश्ट प्रांट लाश्ट लाश्ट इस यह और पहले का यह बस इसी गमले में पढ़ा रहता है और जब मन होता है इसका तो यह जोड़ हो जाता है और यह सारे फ्रीट 125 दिस्टाइब विश्ची सब्सक्राइब से लेकर कर सकते हैं और यहां पर देखें रोज की प्लांट को कोई खा रहा हक है हूं कि कुछ तो लगा इसके अंदर भूट प्यारा लेकिन देखिए सारे में छेद कर दिया उसने और यहां पर देखिए कितने प्यारे प्यारे से फूल खिलना इस्टार्ट हो गया है रोज प्लांट में तुछ समय करती रहती हूं जो भी बताती हूं आपको मेरे आपके सामने रिजल्ट भी होता है ऐसा नहीं है तो अगर दीजीयेगा और अर दमी कंपोस्ट उत्पिर बन मिल जरूर्थ जरूर दीजिए गया अपके पिसमे देशीयों प्लाइब दे शकते हैं if you can be पगंता सब्सक्राइब क pollen कानवागे बिल्कुल से कटिंग तूब कोई को एक याँ आपको दिखा देती हो किस तरद से कटिंग लगा तहीर भी सब्सक्र MooTON को निकाल लेंगे अभी फिलाल में इससे में लगाए दे रही है तो इस flagship है आप दूसरा पाइस minim लिए सकते हैं मिट्टी भरने में थोड़ा से टाइम लगेगा इसलिए मैं जल्दी में इसी में आपको लगा के दिखा देती हूँ किस तरह से आपको ये कटिंग लगानी है आप चाहे तो नीचे एलो वेरा जिल लगा सकते हैं और जल्दी फास्ट रूटिंग हो जाएगी और पंदरा से चोटी कटिंग हमने लगा दिए पत्तिया भी नहीं हटाई जो नौड से पत्तिया उसी नौड से ग्रोब हो जाएगा तो ये देखिए इस तरह से हमने कटिंग को लगा दिया तो आप भी इससे में लगा सकते हैं तो बस प्रेंट्स जो इंफॉर्मेशन में आपको देती हो जाते हैं तो यह चीजें हमको करनी होती हैं तो आज के लिए बस इतना ही मिलते नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ तब तक के लिए बाए